हेलो दोस्तों, रेल विकास निगम के बारे में वीडियो में एनालिसिस करने वाले हैं। मैं आपका स्वागत करता हूं अर्ली financial AZadi में। कंपनी के बारे में क्या इंपॉर्टेंट चीजें जाननी चाहिए सब कुछ दोस्तों वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखिए, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर की कंपनी है रेल विकास या RVNL, और क्वार्टर थ्री जो लेटेस्ट जब रिजल्ट्स आए थे तो पचास हजार से थोड़ा ऊपर उसके आसपास में ऑर्डर बुक थी। और जब भी अब रिजल्ट आएंगे, क्योंकि अगला अगर कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट जो होने वाली है वो मई के महीने में होने वाली है, जिस दिन रिजल्ट आने वाले हैं, जिस महीने रिजल्ट आने वाले हैं, और ऑर्डर बुक पचपन से साठ हजार करोड़ के बीच में एक्सपेक्टेड है। अब ये ऑर्डर बुक इस नंबर से बढ़ जाती है तो फिर बिल्कुल पॉजिटिव सरप्राइज यहां पर हो सकता है। ठीक है, अब किर्गिस्तान एक देश है और वहां पर एक ऑलरेडी एक रेलवे से रिलेटेड बड़ा जो एमओयू है वो साइन हो गया है। लगभग सोलह से बीस हजार करोड़ के आसपास का ये ऑर्डर है, लेकिन उसका अभी तक कंफर्मेशन आया नहीं है। वो अगर ऑर्डर ऐड हो जाता है तो ये पचपन साठ हजार करोड़ में ये भी पंद्रह बीस हजार करोड़ का ऑर्डर ऐड हो जाता है, और ये जो है आने वाले समय में एक इंपॉर्टेंट जो है न्यूज होने वाली है अगर ये जो अगर ये कंफर्म हो जाता है तो। अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है, सिर्फ एमओयू साइन हुआ है, लेकिन जो दोनों देश के बीच में जो एक्चुअल में जो, जो काम है वो अभी तक शुरू नहीं हुआ है, तो वो हमको ध्यान में रखना है। अब इंफ्रास्ट्रक्चर की काम है रेल विकास का, रेलवे प्रोजेक्ट्स उनके रहते हैं। तो रेलवे प्रोजेक्ट्स में क्या काम रहते हैं, जैसे नया लाइन अगर करना है, या फिर रेलवे का जो इलेक्ट्रिफिकेशन का काम है, किसी लाइन को डबल करना है, फिर वर्कशॉप का काम है, मीटर गॉज को कन्वर्ट करना है, तो ये सब काम उनका रहता है। और साथ-साथ रेलवे के अलावा भी जो बाकी के जो इंफ्रास्ट्रक्चर के काम है, जैसे रोड का, ब्रिज का, वो भी उनका काम है। अब देखिए, ये है पिछले साल का डेटा, जहां पर RVNL की तरफ से ग्यारह सौ अस्सी करोड़ का उन्होंने प्रॉफिट किया हुआ था। और अगर आप देखेंगे पांच साल का ये डेटा है, प्रॉफिट्स लगभग लगभग सोलह परसेंट के हिसाब से बढ़े हैं। अगर आप एबिटा को देखेंगे, अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट टैक्स जो है डेप्रिसिएशन एमोर्टाइजेशन से पहले तीस परसेंट के हिसाब से इंक्रीज हुए हैं। तो हम देख रहे हैं कि पांच सालों में ये प्रॉफिट्स बढ़े हैं। इनफैक्ट अभी भी अगर आप देखेंगे जो नौ महीनों के रिजल्ट हमारे पास आए हुए हैं, ये देखिए ये नौ महीनों का रिजल्ट है हमारे पास में जो अप्रैल से दिसंबर के बीच में है। आप रेवेन्यू देखिए जो तेरह हजार पांच सौ चौंतीस करोड़ का था, कब? अप्रैल से दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, ये रेवेन्यू भी बढ़कर पंद्रह हजार तीन सौ दो करोड़ हुआ है। तो ये रेवेन्यू भी यहां पर बढ़ा हुआ है। और प्रॉफिट्स की भी अगर मैं बात करूं, आठ सौ चार करोड़ नौ महीनों का प्रॉफिट जो था वो भी एक हजार इकसठ करोड़ ये प्रॉफिट भी हुआ है। ठीक है, तो हमने देखा कि जो प्रॉफिट्स जो है वो पहले तो बढ़े ही हैं, और अभी का जो फाइनेंशियल ईयर में जो लेटेस्ट डेटा है उससे भी लग रहा है प्रॉफिट बढ़े हुए हैं। अब इंपॉर्टेंट है कि वैल्यूएशन चेक करना। देखिए शेयर प्राइस अब जब भी मैं वीडियो बनाना बना रहा हूं एक सौ सात रुपए के आसपास में है। इनफैक्ट अगर आप देखेंगे जो शेयर प्राइस के हिसाब से अगर एक महीने को ही अगर आप देखेंगे तो एक बहुत ही बड़ा यहां पर शेयर प्राइस ऊपर गया। देखिए सत्ताईस मार्च को सिक्सटी सिक्स रुपीज के आसपास था, आज एक सौ रुपए के आसपास में है 26 अप्रैल को। अब ये जब चीज होता है और रैपिड अगर कोई शेयर प्राइस बढ़ता है तो इंटरेस्ट आ जाता है, इनफैक्ट वॉल्यूम्स भी बहुत बढ़ जाते हैं। लेकिन जो फंडामेंटल इन्वेस्टर्स के हिसाब से अगर मैं एनालिसिस करूं, जब जहां मैंने इससे पहले बिजनेस के बारे में आपको बताया, बिजनेस ग्रोथ के बारे में आपको बताया, जो कि एक स्ट्रांग बिजनेस लग रहा है, ग्रोथ लग रहा है, लेकिन क्या ये स्टॉक मुझे सस्ता मिल रहा है? तो देखिए प्राइस टू अर्निंग है 15.5 की, ठीक है। अब पी रेशियो 15.5 जो है, अब सोच लीजिए कोई एफएमसीजी कंपनी हो उनको 40-50 का पी रेशियो भी मिलता है, ठीक है। अगर कोई आईटी कंपनी हो तो 20-25 का भी मिलता है। तो जनरली पी रेशियो को अगर मैं कंपेयर करने जाता हूं सिर्फ RVNL के RVNL के ही हिस्ट्री के साथ, तो इससे हमको पता चलेगा कि कंपनी सस्ते में है या नहीं है। तो उनको हिस्टोरिकली 6.3 के आसपास का प्राइस टू अर्निंग रेशियो मिला हुआ है और अभी कितना है, 15 के आसपास। तो इसका मतलब क्या है कि कंपनी बहुत ही बढ़िया है, उनकी री रेटिंग भी मार्केट ने की है, लेकिन क्या ये जो हाई जो पी रेशियो जो अभी है वो क्या बहुत ज्यादा हाई है, वो भी हमको ध्यान में रखना है। प्राइस टू बुक भी अगर हम देखें उनको 1.1 का मिला हुआ है, जो कि एक डिसेंट प्राइस टू बुक है, लेकिन अभी आप देखेंगे 1.5 का प्राइस टू बुक, क्योंकि शेयर प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ा है। कंपनी बढ़िया है लेकिन पिछले कुछ दिनों में थोड़ी महंगी हुई है। लेकिन एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि इंडस्ट्री पीई जो है 35 के आसपास में है, मतलब इंडस्ट्री पीई से सस्ते में है। लेकिन देखिए इंडस्ट्री का अगर मैं पीई रेशियो देखता हूं तो बहुत सारी कंपनियां हैं, यहां पर जो है डेटा जो है गलत भी आ सकता है, जैसे मैक्रोटेक डेवलपर है या फिर नेशनल स्टैंडर्ड है या पीएनसी इंफ्राटेक, वो लोग बिल्कुल अलग ही है। जैसे मैक्रोटेक जो है वो टोटल रेसिडेंशियल में आ गया, पीएनसी इंफ्राटेक सिर्फ ब्रिज में आ गया, ब्रिज बनाने में आ गया, केएनआर भी वैसा ही काम उसमें आ गया। ये है रेलवे और इंफ्रास्ट्रक्चर की काम। अगर मुझे कंपेयर करना ही है अगर RVNL को, तो जो दूसरी जो रेलवे इंफ्रा की कंपनी है जैसे इरकॉन है, उनके साथ मैं कंपेयर करूं, इरकॉन का 8.73 का पी रेशियो है, या फिर राइट्स है, राइट्स का पी रेशियो देखेंगे 16 के आसपास में है। तो एटलीस्ट हमको देखने को मिल रहा है ये जो पी रेशियो है, अब ये बहुत ही डिबेटेबल है, ये लगभग 8-9 के एवरेज से अभी 14-15 के आसपास में हुआ है। मुझे ऐसा लगता है कि हिस्टोरिकल जो वैल्यूएशन है उससे थोड़ा सा महंगा है, और इनफैक्ट मेरे भी portfolio में है और ये जो शेयर प्राइस जो ऊपर गया है उसका फायदा मुझे भी मिला है। इनफैक्ट इतना अच्छा हुआ, मेरे portfolio में बहुत ज़्यादा नहीं था, मेरा मतलब एक परसेंट से भी ये कम था जो RVNL का अगर मैं वेटेज कहूँ तो, लेकिन ये डेढ़ परसेंट से ऊपर वेटेज चला गया। और चूंकि मैं वेटेज पर बहुत विश्वास करता हूँ और मैं ज़रूर इस कंपनी के लॉन्ग टर्म ग्रोथ के लिए मैं बहुत, बहुत पॉजिटिव हूँ, लेकिन मैंने ये जब डेढ़ परसेंट से ऊपर थोड़ा वेट चला गया तो मैंने एटलीस्ट अपने portfolio में टेन परसेंट के आसपास में ट्रिम किया है। अब मुझे नहीं पता कि आने वाले समय में तीन महीने छह महीने के बाद ये मैंने सही डिसीजन लिया है या गलत डिसीजन लिया है, बट एक चीज मैं जानता हूं कि शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है कि बहुत ही अच्छा वॉल्यूम्स रहे हैं। हो सकता है अच्छे इन्वेस्टर्स जो हैं एफ आई आई या डी आई आई, मुझे नहीं पता है, उन्होंने यहाँ पर एंट्री भी ली होगी, हो सकता है उनका जो डेटा है मई के महीने में आएगा। बट मुझे थोड़ा सा वैल्यूएशन थोड़ा सा अपर साइड में यहाँ पर जो मैं RVNL का मैं देख रहा हूं, मुझे ऐसा लग रहा है। अब 15.5 में अलग-अलग डिबेट हो सकते हैं। अगर आप इंडस्ट्री के हिसाब से देखें तो 35 है, लेकिन इंडस्ट्री में यहाँ पर रेसिडेंशियल भी इंफ्रास्ट्रक्चर आ गया है, रेल भी इंफ्रास्ट्रक्चर आ गया है, रोड भी इंफ्रास्ट्रक्चर आ गया है, सब कुछ इंफ्रा आ गया है। तो ये डेटा को मैं बहुत ज़्यादा जो है वैल्यू नहीं दूंगा। हिस्टोरिकल ही मैं देखूंगा। हिस्टोरिकल 15.5 के जो है वो थोड़ा सा ऊपर है, क्योंकि हिस्टोरिकल 6 7 8 9 10 ही उसके आसपास ही रहा हुआ है। तो ये मेरा एक्चुअली में थॉट प्रोसेस है। अगर मेरे लिए कोई नेक्स्ट ट्रिगर है जो चीज देखने जैसी, वो है Final रिजल्ट और क्वार्टर फोर के रिजल्ट, जो कि बहुत दूर नहीं है। इनफैक्ट एक महीना अभी अप्रैल ऑलमोस्ट खत्म हो रहा है, मई के महीने में भी वो रिजल्ट आ जाएंगे। अब इंपॉर्टेंट एक चीज यहां पर क्या हुई है जो मुझे बहुत ही इंटरेस्टिंग RVNL के लिए लग रही है। देखिए, मैंने portfolio से मैंने ट्रिम किया है, लेकिन क्या मैं पॉजिटिव नहीं हूं? नहीं, मैं जितना पहले पॉजिटिव था आज भी मैं उतना ही पॉजिटिव हूं। इनफैक्ट 120 करोड़ का एक जो है वंदे भारत जो ट्रेन है उनका मैन्युफैक्चरिंग का काम है, 200 ट्रेन सेट बनाने का उनके जो कंसोर्शियम है उनको ऑर्डर मिला है। तो 120 करोड़ इंटू 200 मतलब 24,000 करोड़ के आसपास का ऑर्डर, ये एक बहुत बड़ा ऑर्डर है। और साथ में बहुत सारे दूसरे, क्योंकि मैं एक्सचेंजेस में चेक कर रहा था, साथ में बहुत सारे जो है उनको ऑर्डर्स मिले हुए हैं, ठीक है। और इसीलिए बिल्कुल जो शुरुआत में मैं जो कह रहा था, ये जो पचपन साठ हजार करोड़ का ऑर्डर बुक हो सकता है इसको भी ऑर्डर बुक पार कर जाए, लेकिन फाइनल नंबर आए तो ही कॉन्फिडेंस आता है। तो ये कॉन्सोर्शियम में RVNL का 25% का हिस्सा है, ठीक है, और बाकी जो दूसरों का उनका 75% दूसरे दोनों का हिस्सा है। एक बहुत बड़ा थीम है, अगला जो साल है वो जो है इलेक्शन का साल है। गवर्नमेंट ने लगभग 10 लाख करोड़ इंफ्रास्ट्रक्चर में बजट में आवंटित किया है, ठीक है। और RVNL का फोकस जो है रेल में तो है ही, साथ में मेट्रो में भी है। यहाँ तक कि कोलकाता इंदौर का जो मेट्रो है वहां पर उन्होंने कमीशनिंग की है। चेन्नई में काम ऑलमोस्ट जो है शुरू हो गया है यहाँ पर, और रोड में भी उनका काम है। तो 1200 से 1300 करोड़ का प्रॉफिट्स जो है, या हो सकता है उससे ज्यादा भी जो है प्रॉफिट अगला या अभी तक का जो फाइनेंशियल ईयर है हमको देखने को मिले। लास्ट में इंपॉर्टेंट रहेगा फाइनल ऑर्डर बुक की क्या पोजीशन है। ऑलरेडी अप्रैल के महीने में ही रिकॉर्ड डेट थी dividend one rupees seventy seven का, तो फाइनल डिविडेंड भी मई के महीने में एक्सपेक्ट मैं कर रहा हूं, क्योंकि जब फाइनल जब रिजल्ट आएंगे उस समय में जो है डिविडेंड रिकमेंड होगा, ठीक है। और मैनेजमेंट कमेंट्री और ऑर्डर बुक्स पर बहुत ज़्यादा ध्यान होने वाला है। मुझे लगता है मार्केट इस कंपनी के पोटेंशियल को रिकॉग्नाइज कर रही है, और जो वॉल्यूम्स मैं देख देख रहा हूँ, हो सकता है जो बड़े इन्वेस्टर्स या F I I D I I जो है उनको भी इंटरेस्ट आ रहा है। मेरे portfolio में है ये, ये स्टॉक, और मैं लेकिन मैंने थोड़ा सा, चूंकि इतना ज़्यादा शेयर प्राइस बढ़ा है तो मैंने यहाँ पर बस portfolio में थोड़ा सा यहाँ पर ट्रिम किया है। लेकिन अगर थोड़ा सा एक अच्छा अगर रिजल्ट अच्छा आ जाता है और एक मामूली सा करेक्शन जैसा हो जाता है तो फिर मेरे लिए और अपॉर्चुनिटी होगी। बाकी ये बिजनेस को मैं बिल्कुल वॉच कर रहा हूँ, लेकिन क्वार्टर फोर या और जो फाइनल रिजल्ट ही जो है वही असली में अगला ट्रिगर होने वाले हैं, क्योंकि तभी डेटा आने वाले हैं। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिलेगी। आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।